इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक वेलोसिटी-टाइम ग्राफ से हम डिस्प्लेसमेंट कैसे निकाल सकते हैं। तो मान लीजिए कि आपकी वेलोसिटी जो है वो दी हुई है पाँच मीटर पर सेकेंड, और क्योंकि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है तो इसके साथ एक डायरेक्शन होना ज़रूरी है। तो मान लेते हैं पाँच metre per second towards right direction, और ये वेलोसिटी जो है ये कांस्टेंट है, ये बदल नहीं रही है समय के साथ। तो आइए इसे अब हम ग्राफ पे प्लॉट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने बना लिया वेलोसिटी एक्सिस, और ये जो है यहाँ पे हम मैग्नीट्यूड प्लॉट करेंगे वेलोसिटी का, ठीक है, मैग्नीट्यूड, और ये जो है मीटर पर सेकेंड में है। और फिर यहाँ पे हम बना लेते हैं टाइम एक्सिस, ये होगी हमारी टाइम एक्सिस, और ये है सेकेंड्स में। तो पाँच metre per second constant velocity, मतलब कि ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन आएगा, और ये हो जाएगी पाँच मीटर पर सेकेंड। अब हमें पता लगाना है कि पाँच सेकेंड तक बॉडी कितना डिस्प्लेस हो चुकी होगी। तो यहाँ पे कहीं होगा पाँच सेकेंड, और यहाँ तक बॉडी कितनी डिस्प्लेस हो चुकी होगी ये निकालना है। तो अगर आपके पास ग्राफ नहीं होता और आपको मैं ये सवाल सॉल्व करने देता तो आप क्या करते? आप बोलते कि चलो ठीक है, वेलोसिटी तो मुझे पता है कि velocity is displacement by time, velocity is displacement by time, और अगर मैं दोनों साइड टाइम से मल्टीप्लाई कर दूं तो यहाँ टाइम से टाइम कट जाएगा और मेरे पास आएगा displacement is equal to velocity into time. और मुझे दिया हुआ है कि वेलोसिटी है पाँच मीटर पर सेकेंड, और मुझसे पूछा जा रहा है कि पाँच सेकेंड तक, यहाँ पे पाँच लिख लेते हैं, पाँच सेकेंड तक ये बताओ कि डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ। तो आइए इन वैल्यूज़ को पुट करते हैं हम लोग। ये हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू पाँच metre per second towards right, पाँच metre per second towards right into हमारा टाइम जो कि है पाँच सेकेंड। तो यहाँ से सेकेंड से सेकेंड कट गया और हमारे पास बच गया पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस मीटर, और डिस्प्लेसमेंट होगा राइट डायरेक्शन में। तो ये हो गया डिस्प्लेसमेंट। अब इसे ग्राफ पे देख लेते हैं। तो देखिए हमने क्या किया, पाँच मीटर पर सेकेंड इंटू पाँच सेकेंड किया। इस ग्राफ में पाँच मीटर पर सेकेंड जो है वो ये लंबाई है और पाँच सेकेंड जो है वो ये चौड़ाई है, है कि नहीं। और ये लंबाई इंटू चौड़ाई दे रही है हमें डिस्प्लेसमेंट हमारा। तो ये लंबाई इंटू चौड़ाई जो है एक और चीज़ है, वो ये है कि वो इस रेक्टेंगल या फिर मैं स्क्वायर कहूँ, इस स्क्वायर का एरिया है, इस स्क्वायर का एरिया है। तो होता क्या है ये कि अगर आपको वेलोसिटी-टाइम ग्राफ से निकालना है डिस्प्लेसमेंट, तो आप क्या कीजिए, ग्राफ के नीचे का एरिया निकाल लीजिए। ग्राफ के नीचे का मतलब ये है कि ग्राफ के नीचे और टाइम के ऊपर, इन दोनों के बीच का जो भी एरिया है वो निकाल लीजिए, और ये जो एरिया देगा ये आपको दे देगा डिस्प्लेसमेंट।